लिखा है तुम्हारा जीवन ही है, ऐसा करने से उस देश में तुम्हारी आयु के दिन बहुत होंगे जिसके अधिकारी होने को तुम यरदन पार जा रहे हो। ऐसा करने से, ऐसा करने से तुम अधिकारी बनोगे, तभी तो नहीं सामर्थ्य से भरोगे प्यारो। सामर्थ्य दिया है पर जाहिर कैसे होगा? वचन के द्वारा। इसीलिए देखो कैसे मरकुस 11 और 23 में लिखा है कि इस पहाड़ को तुम कहोगे तो क्या होगा? उखड़ कर गिरेगा। ये पहाड़ का उखड़ना मतलब समस्या, समस्या, प्रश्न, ऐसी बातों का उखड़ जाना कब होगा? जब आप वचन आपके मुंह में होगा, वचन आपके मुंह में होगा। कब मुंह में होगा? जब वचन आपके हृदय में होगा। तब तक बाहर नहीं आएगा, जो हृदय में है वो ही बाहर आता रहेगा। क्यों कुछ उटपटांग भाषा हम बोलते हैं? हमारा व्यवहार क्यों उटपटांग रहता है पता है? हमारा स्वभाव क्यों अभी भी चिड़चिड़ा है? क्योंकि वचन हमारे भीतर जगह ही नहीं, बसने ही नहीं दिया है हमने। ओ, कितनी कड़वी वास्तविकता है आज की कलीसिया की और जवानों की कि वो वचन को बसने ही नहीं दे रहे। जबकि दाऊद जवान था तब से वचनों को अपने हृदय में रखता था। इसलिए 119 और 11 में ऐसा लिखा है, भजन 119 और 11 में ऐसा लिखा है कि मैं तेरे विरुद्ध पाप न करूं इसलिए मैंने कुछ किया है। क्या किया है? वचन को पढ़ा है। क्या किया है? मैंने तेरे वचन को टेबल पर रखा है। कहां रखा है? क्या बोलता है दाऊद? मैंने तेरे वचन को अपने, किसी और के हृदय में नहीं। लोग, लोग ठूंसते हैं ऐसे, नहीं सुधरोगे तो मर जाओगे। अरे वचन ठूंसने से नहीं बदलेंगे वो। उनको खुद को अपनी जिंदगी जीनी है, उनको वचन को जीवन बनाना पड़ेगा। वर्ड कल्चर मतलब वचन संस्कृति अपनानी पड़ेगी, तो ही उनके दिन और जीवन कुछ नए बदलेंगे, दिखेंगे। ये तो हमारी पर्सनल जिम्मेदारी है, हमारा उत्तरदायित्व है, व्यक्तिगत उत्तरदायित्व है कि हम हमारे जीवन को वचनों में ढाले। प्रभु किन लोगों को लेने आ रहा है? बाट देखने वाले। कौन है बाट देखने वाले? तैयार कौन है? ये, ये इसमें, इसमें रहने वाले लोग कहाँ है? तेजस्वी, निष्कलंक, बेदाग, झुर्री रहित, पवित्र, निर्दोष। ये, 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 ये सब शब्द किसके लिए लिखे भाई? Bible में अच्छी अच्छी अंडरलाइन करने के लिए लिखे ऐसे वचन। झुर्री रहित, निष्कलंक, बेदाग, पवित्र, निर्दोष, ये क्यों लिखे भाई ऐसे वचन? ये आपके और मेरे लिए लिखे हैं। दाग देखना नहीं पसंद करेगा आपके जीवन पर प्रभु। झुर्री देखना पसंद नहीं करता। ड्राइनेस, जिसका मतलब होता है ड्राइनेस तभी आती है जब पोषण नहीं मिलता है, जब सब सूख जाता है।
बंजर जीवन हो जाता है। देखिए बंजर जमीन, पानी नहीं होता है उसमें। पानी क्या लिखा है यहां पर, वही एफिसी पांचवें अध्याय में, जल स्नान, पानी नया जीवन लेकर आता है, पानी जीवन को बढ़ाता है। जहां जहां पानी जाता है वहां जीवन बढ़ता है प्यारो, पनपने लगता है। और जहां पानी नहीं होता है वहां वीरान, ड्राइनेस और ऐसी जगह रहती है। क्या इसीलिए दुष्टात्मा के लिए ऐसा लिखा है, पता है आपको, प्रभु ने ऐसा बोला कि दुष्टात्मा ऐसी जगह ढूंढती है, वीरान। कौन सी वीरान? हम कई बार बोलते हो स्मशान, वीरान जगह छे जंगल, त्या दुष्टात्मा होय। अरे दुष्टात्मा तो हमारे हृदय में आने के लिए तैयार रहती है, पता है कि मुझे कब मौका मिले और अभिमान की आत्मा इसको मैं निगल जाऊं, अभिमान करने वाला बना देता हूं। देखो इसको, देखो इसको, लोभ और लालच करने वाला, लालच की दुष्ट आत्मा, देखो देखो कैसे फंसाता हूं मैं इसको। जब वचन नहीं रहेगा ना तब ये सब हावी हो जाएगा। लोभ, लालच और दूसरी दूसरी चीजें आपको खींचेगी, ये इधर आ, इधर आ, तू इधर आ, चल तू ये कर, मैं जो बोलता हूं वो बना, चल मैं जो, मैं जो दिखाना चाहता हूं वो देख, वो मोबाइल खोल, चल यूट्यूब में, वो फेसबुक में, वो, वो देखो, चलो। अरे घुमाते जाओ, अब वचन के पन्ने नहीं घुमाओ, ये फेसबुक के पन्ने घुमाओ, फेसबुक के पेज लाइक करो, शेयर करो। और पता नहीं वचन को लाइक और शेयर करने से तो हम तो प्रभु की सेवा कर ली हमने तो बड़ी। जरा पौलुस को देखिए क्या क्या सहा है उसने। हम्म, ऐसे ही हम आशीष, आशीषों की बातें करते हैं, स्वर्ग में घुस जाने की बातें करते हैं। हाँ वो स्वर्ग में चले गए, अरे पूरा जीवन तो कैसे जी लिया, प्रभु को कोई समर्पित जीवन रखा नहीं। वचन का कल्चर प्रभु वहां पर ला दिया, वहां पर अपने इजरायलियों के लिए। वहां लेवीय व्यवस्था और वो सब जब हम पढ़ते तो उसमें ये बात दी, क्यों? क्योंकि छुट, जब छुटकारा हुआ उसके बाद पवित्र स्थान बना, पवित्र स्थान के बाद ये जरूरी था कि उनका संबंध, रिश्ता बना रहे। और आप लेवीय व्यवस्था में देखोगे फिर कि याजक वहां अंदर जाते हैं, अर्पण चढ़ाते हैं और उनका रिश्ता बना रहता है, उनके लिए प्रायश्चित किया जाता है, पर्व मनाए जाते हैं और वो लोग इकट्ठे होते हैं, प्रभु की उपस्थिति में जाते हैं। और ये क्या बताता है प्यारो? ये बताता है कि परमेश्वर अपने लोगों को मिलने के लिए उत्सुक है।
वो पुराने नियम की बातें थी, अब तो पवित्र आत्मा खुद अपनी आत्मा, अपना आत्मा अपने में से निकाल कर, मानो किसी ने अपना दिल कलेजा निकाल कर आप में रख दिया हो। ओह, कितनी कितनी गजब की बात प्रभु ने पवित्र आत्मा देकर की है। समझ में आ रहा है क्या प्यारा विश्वासी लोग? अपने अपने आत्मा को निकाल कर हम में रख दिया है। लिखा है कि पशुवत हृदय निकाल कर मैं उनमें अपना हृदय हृदय दूंगा उनको। कठोर हृदय निकाल कर मैं, मैं सॉफ्ट हार्ट उनमें रखूंगा। सेंसिटिव स्पिरिचुअल कॉन्शियस हो वो, उनको पता चल जाए, यूं आहट, छोटी आहट भी पता चल जाए पाप की, ओ ये तो पाप की ओर जा रहा है, ये सब पूरा मामला, मुझे तो सिमटना पड़ेगा सब कुछ। स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस लाता है वचन। अगर वचन में नहीं रहोगे स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस चली जाएगी। कॉन्शियसनेस का मतलब पता है क्या है? अपने हाथ को ऐसे लो, आप ये दोनों उंगली लो और इस पर रख के जोर से चुटी भरो, कुछ पेन का एहसास, एहसास हुआ ना? हाँ, वो एहसास, पाप का एहसास नहीं होगा जब वचन में जीवन नहीं जिएंगे ना, तो कुछ भी कर लेंगे, कुछ भी बोल लेंगे, कुछ भी खा लेंगे, कुछ भी पी लेंगे, कहीं भी जाके रह लेंगे और कहीं भी गिर जाएंगे, पाप में पड़े रहेंगे। स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस मतलब शुद्धिकरण प्रभु का वचन लाता है। अगर आप स्पिरिचुअली कॉन्शियस नहीं हो तो बहुत सारी गलतियों की गुंजाइश है और शैतान को, उन टॉर्मेंटर्स को आपके शरीर में, जीवनों में बीमारी लाने का अवसर मिलेगा। माफी नहीं दे सकते हो ना, जिसने माफी नहीं दी थी उसकी हालत क्या हुई थी, Bible में उस दृष्टांत में बताई है। उसको परमेश्वर ने टॉर्मेंटर्स के हाथों में दे दिया वहां पर उस मालिक ने। इसका मतलब है माफी नहीं देने से कुछ ऐसी चीजें हैं, कुछ ऐसी आत्माएं हैं जो शारीरिक जीवन में बीमारियां लाती है। मैं डराने के लिए नहीं बोल रहा हूं, ये ये सच्चाई है। विज्ञान भी यही बातें बोलता है। किसी के लिए मन में कड़वाहट लोगे, कड़वाहट के विचार और कड़वाहट कैंसर को जन्म देता है, ऐसा मेडिकल साइंस आज साबित कर चुका है। यस। और चिंता, जिसके लिए प्रभु ने ना बोला है, चिंता हाइपर टेंशन ब्लड प्रेशर को जन्म देता है। मतलब वो हृदय से जुड़ी हुई बात है। क्यों अब हृदय का रोग है? क्योंकि हृदय में प्रभु का वचन हम बसा नहीं पा रहे, इसलिए चिंता हो रही है हमें। प्रभु की प्रोमिसेस तो हमारा आत्मविश्वास बढ़ा देती है। संसार का संकट का, आने वाले कल का सामना करने के लिए ढेर सारी ताकत से हमें भर देती है। चिंता हमें दूर ले जाती है प्यारा। अगर आप पढ़ोगे तो वचन आप में बुद्धि लाएगा। सब मैं नहीं ले जाना चाहता हूं आगे, छोटी एक दो बातें बोलकर पूरा करूंगा।
मत्ती पांच और चौदह में ऐसा लिखा है, निकालिएगा नहीं, लिखा है कि तुम जगत का उजाला, तुम जगत की ज्योति हो। क्या लिखा है? तुम जगत की ज्योति हो। अब वचन और ज्योति का कनेक्शन समझ में आ रहा है? भजन संहिता 119 और 105 ऐसा ऐसा लिखा है कि तेरे वचन मेरे लिए कंटालेदायक है और बहुत बोर करने वाले हैं और उब, उबा देने वाले। दाऊद ऐसा लिख बोलता है वहां नहीं, तेरे वचन मेरे मार्गों के लिए उजियाला है और मेरे पांवों का दीपक है। अंधेरे में उजियाला। और प्रभु नई वाचा के द्वारा प्रभु हमें क्या बोलता है? अब तुम वो उजाला हो। पर वो उजाला जाएगा कैसे बाहर? उसी मत्ती पांच और सोलह पढ़ो, देखो निकाल के पढ़ लो एक, एक बार। मत्ती पांच और सोलह क्या लिखा है? चौदह वापिस पढ़ तो, तुम जगत की ज्योति हो, और लिखा है जो नगर पहाड़ पर बसा हुआ है वह छिप नहीं सकता। ज्योति उजाला, और वो भी पहाड़ पर छिप नहीं, छिप नहीं सकता। सब देखेंगे, सबको पता चलेगा, आ, ये यहाँ, यहाँ उजाला है, वहां पर चलो, वहां, वहां जाते हैं, आजू बाजू अंधियारा है, वहां उजाला है। और फिर सोलह में लिखा है उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुष्यों के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले, मतलब चमके, समझ में आ रहा है? वचन, वचन क्या है? प्रभु की महिमा है, है ना? वचन प्रभु की महिमा है। और जब हम वचन को हृदय में बसाते हैं तो हम, हमें प्रभु और तेजस्वी और महिमावंत करता जाता है और अंश अंश करके प्रभु यीशु के समान उसके स्वरूप में तब्दील करता जाता है। पर ये कब होगा? जब वचन को हमारे हृदय में हम रखना सीख जाएंगे, सीख जाएंगे, सीख जाएंगे। मैं ये बोलता हूं सीख जाएंगे, तब उसके बगैर नहीं होगा ये प्यार। देखो क्या लिखा है, मनुष्यों के सामने चमके, चमकना। कुछ बातें ऐसी है कि प्रभु गुप्त में चाहता है कि गुप्त में धार्मिक काम हो, तुम्हारी धर्म क्रिया गुप्त में हो, तुम्हारा देना दान गुप्त में हो। अगर बायां देता है, दायां देता है तो बायां न जाने, ऐसा सिखाता है। बड़ी बड़ी आवाज से को लेकर घाटा पाड़ी पाड़ी न लिखता है, लिखा है पुकार पुकार के दुआ मत करो, ऐसा लिखा है। नए नियम की बात कर रहा हूं। और ऐसे प्रार्थना मत करो लोगों को दिखाने के लिए, साफ लिखा है वहां। अन-, मतलब अनुकरण मत करो आप इन सेवक की प्रार्थना, उन्होंने ऐसे प्रार्थना की मैं भी ऐसे प्रार्थना करता हूँ, अनुकरण कभी मत करो। दिल से, दिल से दुआ निकालो, दिल से, दिल के शब्दों को बयान करो, यह प्रार्थना है प्यारो। तो वचन हमारे अंदर है तो चमक आएगी और वो चमक बढ़ेगी। लिखा है कि मनुष्य के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देखकर क्या हो, तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में है बड़ाई करे। हालेलुया। भले काम कहां से आएंगे? भली सोच से। भली सोच कहां से आएगी? परमेश्वर की भली बातों से। अगर हम ये नहीं इनपुट करेंगे तो सारा जंक, सारा कचरा वहीं का वहीं रहेगा। और जंक इन जंक आउट, अगर कचरा अंदर है तो कचरा ही बाहर आएगा, निराशा अंदर है तो निराशा के सेंटेंस ही बाहर आएंगे, सत्य अंदर है तो सत्य बाहर आएगा, और सत्य स्वतंत्र करता है, आप, आपके ऊपर से बंधुआई को ले जाएगा। बहुत बीमार रहते हो, बहुत समस्या में घिरे रहते हो, वचन को मेडिटेट करना शुरू करो, एक आदत ला दो आप लोग। कलीसिया में आपको कह रहा हूं, कलीसिया सुनने वाले, वचन को मैं गहराई में जाने की आदत डालो। मैं बार बार बोल रहा हूं, गहराई में जाने की आदत डालो, मनन करने की, मेडिटेट करने। मुझे नहीं पता आने वाले दिन कैसे, क्यों मुझे परमेश्वर ने ये वचन दिया। प्रभु के दास दास से बात हुई ये पिछले समय में, और ये बात उनके सामने रखी और उन्होंने ये बात बोली कि नहीं, फिर हम हम शेयर करते हैं इस बात को, और आखिर में फिर ये बात कलीसिया के सामने ला पाए हैं। प्यारो, प्रभु नहीं चाहता है कि वो आपसे थोड़ा भी डिस्टेंस में रहे, आप उससे थोड़े भी डिस्टेंस में रहो, प्रभु कभी नहीं चाहता है। प्रभु चाहता है कि आप सामर्थ्य बनो, प्रभु चाहता है कि आप मजबूत बनो, प्रभु चाहता है कि आप प्रभावशाली बनो, प्रभु चाहता है कि आप सफल बनो, प्रभु चाहता है कि आप बुद्धिमान बनो, प्रभु चाहता है कि आपके तंबुओं को फैलाया जाए। और इसीलिए प्रभु ने आपको वचन आपके पास भेज दिया है। प्रभु चाहता है कि आप अविचलित जीवन ना जिए, भ्रमित जीवन ना जिए, कमजोर जीवन ना जिए। कभी यहां से हवाई तो इधर झुक गए, इधर से हवाई तो इधर झुक गए। प्रभु चाहता है कि आप तूफानों में डटे रहे, स्थिर खड़े रहे और कोई भी बात आपको गिरा न सके। आंधी तूफान हो, कुछ भी हो, पर वचन आपको सामर्थ देगा। आखिरी आयत हम पढ़कर पूरा करेंगे। प्रेरितों के काम सत्रहवां अध्याय ग्यारह बारहवीं आयत, प्रेरितों सत्रह। यहां पर पौलुस और सिलास थेसलोनिका में थे और वहां से जब संकट आ गया, मतलब ऐसी स्थिति में आ गए कि प्रभु का काम आगे नहीं बढ़ सके, लोगों के हाथों में आ जाए, तो उनको वहां पर लोगों ने भगा दिया। मतलब वहां से उनको भेज दिया दूसरी जगह पर। और वो वो दूसरी जगह कौन सी थी? बेरिया। बेरिया नाम के नगर में वो गए। दसवीं आयत से मैं पढ़ता हूं, ये स्क्रीन पर ही रखिएगा, मैं दसवीं आयत पढ़ता हूं। भाइयों ने तुरंत रात ही रात पौलुस और सिलास को बिरिया भेज दिया और वे वहां पहुंचकर यहूदियों के आराधनालय में गए। और ये लोग देखिए ग्यारह, ये लोग कौन? बिरिया के लोग कैसे थे? देखो ये लोग तो थिस्सलुनीके के यहूदियों से भले थे। बोलिए भले थे। किस किस रीति से भले थे? आ, ये भलों का जो शब्द है ना, उसका मूल जो शब्द है उसका अर्थ ऐसा होता है, अधिक गुणवान थे। थिस्सलुनीको के यहूदियों से अधिक गुणवान थे। किस किस हालात पर गुणवान थे? उन्होंने बड़ी लालसा से वचन ग्रहण किया। हालेलुया। किस लालसा में फंसे हैं? आंखों की लालसा के वचन की लालसा? बेरिया के लोग तो वचन की लालसा में मतलब डूबे हुए थे और वचन की लालसा से ग्रहण किया। स्क्रीन पर ही रखिएगा वचन लिखा है, और प्रतिदिन लिखा है, प्रतिदिन शब्द क्या लिखा है? मैं वापिस उस शब्द की ओर गौर करना चाहता हूं, ध्यान ले जाऊंगा आपका। प्रतिदिन, देखिए विश्वासी के जीवन में ये बात प्रभु देखना चाहता है कि वो वचन के लाल, वचन की बड़ी लालसा रखे, दुनियावी चीजों की नहीं, संसारिक बातों की अभिलाषा नहीं, खाने पीने की नहीं, पर वचन की अभिलाषा रखे, वचन का ग्रहण करे, वचन की लालसा रखे और प्रतिदिन पवित्र शास्त्रों में ढूंढते रहे। हालेलुया। वहां लिखा है कि दे सर्चिंग, मतलब वो ढूंढते रहे थे। क्या ढूंढ रहे थे पवित्र शास्त्र में? उसको सुनाऊं मैं को ऐसा वचन मुझे मिल जाए, वो बहन को सुनाऊं, आज तो कलीसिया को ये सुना दूं, इनको ये सुना दूं, वो वो ढूंढ नहीं रहे थे, वो वो कुछ और ढूंढ रहे थे वो, कि वे बातें यूं ही है कि नहीं। जो सुना है ना वो वो चेक करते थे हमेशा। जो सुना है ना सुसमाचार आराधनालय में पौलुस ने सिलास ने बताया ना, वो वैसा ही है कि नहीं, वो शास्त्रों में चेक करते थे। वो क्या चेक करने की आदत है आपको? मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं, क्या चेक करने की आदत है? क्या आप वचन के अभ्यासी है? हम क्या क्या बोल सकते हैं हम आपको? आप वचन के अभ्यासी हो? हेलो, मैं आपको बोल रहा हूं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में तो डिग्री लेने के लिए बहुत कुछ करते हैं हम, नहीं एग्जाम की तैयारियां करते हैं, ये सब करते हैं, और वचन के लिए वेयर वी आर गोइंग, कहां जा रहे हैं हम लोग? क्या सच में सिय्योन देश जा रहे हैं कि खाली गा रहे हैं हम? सिय्योन देश हमारा है देश, रहते हैं हम परदेश, पर हम तो परदेश में ही फंस गए हैं, ऊपर जाने की तो बात ही नहीं रही। कनान देश, सिय्योन देश, हमें ऐसी आदत नहीं है ना, ऐसी आदत कहाँ से होगी? ऐसी आदत लाने के लिए तो कष्ट झेलना पड़ेगा, अनुशासन यानी कि डिसिप्लिन लानी पड़ेगी, है ना। अपने शरीर को मारना पड़ेगा, हमारी आंखों की अभिलाषा को मारना पड़ेगा, मतलब शरीर के कामों को मारना पड़ेगा, हमारी इच्छाओं को मारना पड़ेगा, तब जाके आप रूम बंद करोगे और प्रभु के पास बैठोगे। प्रभु ऐसे लोग देखना चाहता है प्यारो। आप ऐसे लोग बनना चाहते हो? एक विश्वासी को प्रभु अभ्यासी देखना चाहता है। ये ये बरिया के लोगों के समान क्या ऐसे है हम? मैं ये नहीं कहूंगा कि चलो मैं, मेरे पास आज ये वचन नहीं है कि आपके संकट में प्रभु आपको हिम्मत देता है, ढाढ़स देता है। हाँ प्रभु देता है, पर कैसे? मेरे बोलने से ही नहीं, आपके इन्वॉल्वमेंट से इसमें तब होगा। बोला हुआ ग्रहण करेंगे, सुना हुआ ग्रहण करेंगे, तब जाके आशीषित होंगे ना। यूं ही रातों रात दुनिया बदल नहीं जाती है प्यारो। हमें खुद एक एक ईंट रखनी पड़ती है, तब जाके मकान खड़ा होता है, तब जाके नहीं, पहले पहले फाउंडेशन डाला जाता है, नींव बनानी पड़ती है, फिर एक एक ईंट रखनी पड़ती है, तब जाके ये होता है। आज ही प्रभु के पास जाइए और कहे, प्रभु मैं तेरे वचनों का अभ्यासी बनना चाहता हूं। कहाँ है भूख? कहाँ है भूख हमारी? खाने पीने की भूख ही है बस। अच्छा दिखाने की भूख है, अच्छा बनने की भूख है, बड़ा नाम करने की भूख है, हम कौन है सबको दिखा देने की भूख है। अरे अपने आप को दबाइए, छिपे नहीं रहेंगे। जिसमें उजाला है ना, जिसमें ज्योति है ना, अभी हमने पढ़ा मत्ती में कि पहाड़ पर बसा हुआ नगर छिपा नहीं रहता है। आपको ढिंढोरा पीट कर बोलना नहीं पड़ेगा मैंने ये किया, मैंने वो किया। नहीं, नहीं जरूरत है अपना अपने गुणगान गाने की, अपने भले काम अपने आप कीजिए। देखो प्रभु के वचन के द्वारा प्रभु आपको और महिमावित महिमान्वित करता जाएगा, करता जाएगा। ऐसी खासियत मांगिए प्रभु से, प्रभु मुझ में वचन की लालसा चाहिए, मुझे मुझे वचन से भर दीजिए प्रभु। तेरे वचनों से मेरा हृदय, मेरा जीवन भर जाए, मेरा जीवन तेरा वचन बन जाए। वचन से भर दे ये मत मांगे, मेरा जीवन ही तेरा वचन बन जाए और तेरा वचन ही मेरा जीवन बन जाए। यही मांगो प्यारो। आज के समय की ये बड़ी डिमांड है, आज के समय की ये बड़ी डिमांड है। मैं ये कहना चाहूंगा, इतने सारे लोग भटकते भटक रहे हैं प्यार, विश्वासी लोग, सेवक लोग भटक गए हैं आज। ऐसी हालत में हम लोग जी रहे हैं प्यारो। और अपने आप को बनाए रखना वचन में ये बहुत जरूरी है। आज्ञाकारिता में बनाए रखना बहुत जरूरी है। स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस में बने रहना बहुत, बहुत जरूरी है। और जब हम इसमें बने रहेंगे, पाप के प्रति धिक्कार बढ़ता जाएगा, आप और भी प्रभु के करीब बढ़ते जाओगे प्यारों।
आइए हम प्रार्थना में जाते हैं। मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने इस बात को समझदारी या तो गंभीरता से लिया है, क्यों लाइक किया है क्यों लाइक नहीं किया है मुझे नहीं पता है। मुझे कोई लाइक्स नहीं चाहिए, हमें कोई लाइक्स नहीं चाहिए। पिछले समय में सिखाया पास्टर क्रिस्टोफर ने, हालेलुया, आमीन, प्रेज द लॉर्ड। कोई जरूरत नहीं है लिखने की। अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है प्रभु की आराधना का, प्रार्थना का और वचन सुनने का और वचन में रहने का, तो लाइक करने से क्या फायदा? ऐसी झूठी लाइक्स देकर क्या करोगे? ऐसे यूं लाइक या ना देखे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। दूसरा देख रहा है, पास्टर देख रहे हैं, मैं Bible पढ़ता हूँ, मम्मी देख रही Bible, कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ऐसा जीवन बनाइए प्यारो। मोबाइल को कोई भी चेक करेगा आपका, ऐसा जीवन बनाइए। कोई भी आपका पूरा अकाउंट देखे, ऐसा जीवन बनाइए। सच में ये बोल रहा हूँ, चैलेंज है आपके लिए आज के समय के लिए। ये चैलेंज है कि हमारा आचरण कैसा है ये बताता है। हमारा मसीही जीवन पर्दे के आगे नहीं है, पर्दे के पीछे है। मसीही जीवन पर्दे के आगे नहीं है, पर्दे के पीछे है। पर्दे के पीछे क्या हो रहा है ना वो किसी को नहीं पता चलता है। पर्दे के आगे सब हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ने પ્રભુની કૃપા ને કૃપાથી ને કૃપાથી જ, પણ કૃપાથી કશું આગળ વધતું જ નથી. બસ ત્યાંથી इससे आगे तो कुछ बढ़ ही नहीं रहा है। बस कृपा, પ્રભુની કૃપા। अरे पर कृपा क्या, क्या प्रभु की कृपा? कितनी बार Bible पढ़ा आपने? मैं दो चार बार पचास, मैं तो बोलता हूं पढ़िए, पढ़ाई ये ये पढ़ने के अलग अलग फेज है। मैंने अभी शुरू में बोला कि एक, एक सामान्य रूप से पढ़ेंगे, कई बार ध्यान से हम पढ़ते हैं, कई बार जब ये तीन चार बार पढ़ लेते तब थोड़ा बहुत चित्र क्लियर होता है कि आगे क्यों ऐसा लिखा था और यहां पर क्यों ऐसा लिखा है। और पूरा व्यू जब हमें मिलता है ना, तब जाके चित्र क्लियर होता है, तब जाके कुछ बाहर आता है। खाली एक बार Bible पूरा कर लिया कोई फायदा नहीं प्यारो। पढ़िए, इसको संस्कृति बना दीजिए आपके जीवन की, इसको आदत में ला दीजिए। वचन में मैं पढ़ूंगा, खाऊंगा वचन को, मैं खाऊंगा, सिर्फ पढ़ूंगा नहीं, देखूंगा नहीं, पर मैं खाऊंगा वचन को, मैं वचन में डूब जाऊंगा। झूठे सिद्धांत कलीसिया में घर कर गए, पता है आपको? झूठे सिद्धांत बहुत सारे लोग आज भटक रहे हैं। अगर आप स्पिरिचुअली कॉन्शियस रहोगे, वचनों में रहोगे, इन सब बातों से आप बचे रहोगे, बीमारियों से बचे रहोगे, इस संसार की ऐसी बातों से बचे रहोगे प्यारो। सच में ये प्रभु का वचन वचन है प्यारो, वो वो उजाला है।
और वो कार्य करता है प्यारों। और वो हमारे हृदय में इसीलिए रखने के लिए प्रभु ने चुना है इस वचन को, क्योंकि प्रभु पर्टिकुलरली स्पेसिफिकली मुझे, हमको, आपको महिमान्वित करना चाहता है, तेजस्वी बनाना चाहता है, आशीषित करना चाहता है, आशीषों का दायरा बढ़ाना चाहता है, आपके तंबू को फैलाना चाहता है। इसलिए वचन को अधिकाई से बसने दो। कलीसियों तीन और सोलह में मत निकालिएगा, तीन और सोलह कलीसिया में साफ लिखा है कि परमेश्वर के वचनों को, मसीह के वचनों को अपने हृदयों में थोड़ा थोड़ा बसने दो, ऐसा नहीं पर अधिकाई से बसने दो। अधिकाई से बसने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, प्रयास करना पड़ता है। उन बेरिया के लोगों के समान जो अधिक गुणवान थे, थेसलोनिका के लोगों से ज्यादा गुणवान थे। लिखा यह, यह आयत बहुत अद्भुत आयत है, मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान से, देखिए बसने दो, फिर अगर यहां होगा तो बाहर आएगा, और जब बाहर आएगा तो क्या होगा? दूसरे को सिखाओगे, दूसरे को चिताओगे, अपने मन में अनुग्रह के साथ परमेश्वर के लिए भजन गाओगे, स्तुति गान गाओगे, और ऐसे लोगों को सिखाओगे। गाने कॉपी नहीं करने पड़ेंगे, गाने निकलेंगे आपके अंदर हृदय से। जब वचन में अपने आप को ले जाओगे ना, डुबोगे ना, गाने बनेंगे। दाऊद कहता है मैंने, उसने मेरे मुंह में नया गीत रखा है। प्यारो, बीमारी होगी, समस्या होगी, ये नया गीत आपको इतना ऊंचा कर देगा कि आपको लगेगा कि ये कुछ नहीं है। सो प्यारो, ये एक प्रभु का कॉल है आपके लिए कि अपने आप को एक स्पेशल डेडिकेशन में लाए, वचन को खाने के लिए, वचन में, वचन का मनन करने की आदत ढालने के लिए समर्पित करें अपने आप को कि मैं वचन का मनन ज्यादा करूंगा। समय कम है इसलिए सिलेबस जल्दी पूरा करना पड़ेगा, है ना। समय कम है इसलिए पढ़ना ज्यादा पड़ेगा। समय कम है इसलिए वचन में ध्यान ज्यादा देना पड़ेगा, है ना। समय कम है, और भी ज्यादा करीब आ गए हम प्रभु के दूसरे आगमन के, और भी करीब आ गए हैं, रैप्चर के बहुत करीब आ गए हम लोग, और भी ज्यादा समय निकालना पड़ेगा। वचन के लिए समय निकालिए प्यारो, अपने आप को भरपूर कर दे, कर दीजिए वचन से, क्योंकि इसीलिए वचन को भेजा गया है। विश्वासी के लिए प्रभु के वचन भेजने का उद्देश्य यही है कि विश्वासी के हृदय में अधिकाई से उसके वचन भर जाए, ताकि वो दूसरी पीढ़ी को, लोगों को, आने वाली आसपास की पीढ़ियों को सिखा पाए। आइए अपने आप को प्रभु के आगे समर्पित करते हैं और प्रार्थना में जाते हैं। परमेश्वर से कहेंगे, प्रभु मैंने अपने आप को दूर रखा है तेरे वचनों से, मैंने अनुशासन में रहना पसंद नहीं किया है, मैंने तेरे वचन को सिर्फ पढ़ा प्रभु, पर उसका मनन नहीं किया। टाइम निकालने में मैं निष्फल रहा हूं, विफल रहा हूं। मेरी सोच विचार बदल गए प्रभु। मैं एक समय में आत्मिक था, पर आज मेरे विचार कुछ अलग हो गए प्रभु। कैसा कैसे हो गया है? इसीलिए हो गया है मेरे भाई मेरे बहन कि आपने वचन को अलग कर दिया है। दिखाने के लिए, क्वाइट टाइम करने की खातिर कर डालते हो, पर अपने आप को वचन से आपने काट डाला है। वचन से अपने आप को काटना, इसका मतलब है जीवन को काटना, क्योंकि वचन, प्रभु का वचन में यीशु मसीह ऐसे बोलते हैं कि मेरी बातें ही जीवन और आत्मा है। आप जीवन को काट लोगे और आत्मा को निकाल दोगे तो क्या होगा? आप एक डेड बॉडी हो जाओगे। ऐसा जीवन ना जिए प्यारो, एक जिंदा लाश के जैसा, कि जो सिर्फ हालेलुया प्रेज द लॉर्ड और अच्छे अच्छे शब्द बोलते हो। ऐसा जीवन जिए जो वचनों से भरा हुआ हो। कोई देखे ना देखे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है प्यारो। मैं साफ कहता हूं, कोई देखे ना देखे, जो देखने वाले हैं ना वो आज हैं कल नहीं होंगे, वो भी कहीं चले जाएंगे। आपका क्या होगा? तब आप जिसको दिखाने के लिए कर रहे हो ना, देखने वाला तो होगा नहीं, बाजू वाला तो अच्छे से जानता है आपको। प्यारो, देखने वाले हो या ना हो, प्रभु देखने वाला है, उसको देखिए, उसकी भूख रखिए, ढूंढने वाले बनिए, तभी कुछ दुनिया बदलेगी प्यारो। नहीं तो आसपास ऐसे का वैसा रहेगा, बंधुआई बंधन लोगों पर होते हैं और हमारे पर भी रहेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कलीसिया अलग है प्यारो, संसार में है पर संसार की नहीं है। अलग जीवन जिए, पवित्र जीवन जिए, एक, एक अलगाव रखिए, और वो अलगाव प्रभु का वचन ही सिखा सकता है। आपको पूछना नहीं पड़ेगा लोगों को कि मैं कैसे करूं ये, मैं ऐसा कैसे करूं, सर साहब मैं ऐसा क्या करूं, पूछना नहीं पड़ेगा आपको। वचन आपको सिखाएगा, पवित्र आत्मा आपको सिखाएगा, बेटा ये नहीं, ये अच्छा नहीं है, ऐसा मत कर, ऐसा मत बोल, ये सही नहीं है, ये सही नहीं हो रहा है बेटा, ऐसे मत कर, इसमें सुधार ला दे, तो तू बहुत लंबा निकल गया, वापिस लौट जा। ये पवित्र आत्मा बोलेगा आपको, बहुत आगे निकल गया, रुक जा, रुक जा, रुक जा, बस बस वहीं से मुड़ जा, रिपेंट। प्रभु हम आपके पास आते हैं, अभी भी हम बच्चे ही हैं, हम पुत्र नहीं हुए, क्योंकि हमें अभी भी दूध पीने की आदत है प्रभु। हमें हैवी फूड नहीं चाहिए प्रभु, और इसीलिए हम कमजोर होकर रह गए हैं।
हम ना समझ बनकर इस संसार में रह गए हैं, पता नहीं क्या बकवास हम कर बैठते हैं प्रभु, जो जी में आया बोल देते हैं प्रभु, किसी की परवाह नहीं करते हैं, ना छोटा है ना बड़ा है, कोई क्या कर रहा है कोई भी परवाह हम नहीं करते, जो जी में आया ऐसा व्यवहार किसी के भी साथ कर डालते हैं। हम, हम में पक्षपात आ गया प्रभु, हम छोटे को छोटा समझते हैं और बड़े को ही बड़ा समझते हैं प्रभु। हम एजुकेटेड लोगों को अच्छा समझते हैं और ना समझ लोगों को सामान्य समझ बैठते हैं प्रभु। हम, हम में भेद है प्रभु, जिनके पास कम है उनको हम कम समझते हैं और जिनके पास ज्यादा है उनको हम ज्यादा समझते हैं। और प्रभु हमारा व्यवहार भेदभाव वाला हो गया है, पक्षपात वाला हो गया है प्रभु। हमें क्षमा कर, क्योंकि हम लोगों को देखकर चलते हैं प्रभु, हम वचन को देखकर नहीं चलते हैं प्रभु। हमें क्षमा कर प्रभु। हम नहीं कह सकते कि हम वचन पर चल रहे हैं, हम नहीं कह सकते प्रभु कि हम, हम आत्मा के चलाए चल रहे हैं। कौन सा आत्मा आपको लोगों को देखने में भिन्नता पैदा करता है? कौन सा आत्मा है जो आपको छोटे को छोटा बताता है और बड़े को बड़ा बताता है? और कौन सा आत्मा है जो आपको सिखाता है कि जो छोटे को कम महत्व दो और बड़े को ज्यादा महत्व दो? कौन सा आत्मा है ये? पवित्र आत्मा तो छोटे को भी बड़ा समझता है, क्योंकि वो छोटे से छोटे को उठाकर बड़ी ऊंचाइयों पर ले जाता है। इस संसार के स्टेटस और स्टैंडर्ड से और डिग्रियों से और पदों से लोगों को ना आके, लैंग्वेज से ना आके, हाँ इंग्लिश बोलता है अच्छा है, भाषा बदलने से, मुखौटा पहनने से कुछ बदल नहीं जाने वाला है। आप चाहे जितनी भी भाषा बोल लो, पौलुस में, पौलुस ने ऐसा लिखा है, प्र-, प्यार नहीं है, प्रेम नहीं है तो मुझ में मैं कुछ नहीं हूं। वचन ही सिखाएगा कि प्यार कैसे करें। प्रभु हम मांगते हैं परमेश्वर, हमें, हमें आपके अनुग्रह में बढ़ाइए प्रभु, प्लीज प्रभु। ऐसे नहीं चलेगा प्रभु, हम कैसे ऐसा जीवन जिएंगे? इस संसार में उजाले की जरूरत है और प्रभु तेरे पुत्र तो कम होते जा रहे हैं परमेश्वर, ऐसे कैसे चले प्रभु? हम, हम मांगते प्रभु आज, प्रभु तू हमारी संस्कृति को बदल दे प्रभु, हमारे कल्चर को बदल दे प्रभु, हमारी कलीसिया को, हमारी आदतों को बदल दे प्रभु। आत्मा प्यारो भूखा है आपकी मेल मिलाप का।
प्रभु बदल दीजिए प्रभु, हमें अनुशासन में आने के लिए अनुग्रह करे प्रभु। पवित्र आत्मा आप हमें दे दिए गए, और क्या चाहिए, और क्या चाहिए? वचन है, पवित्र आत्मा, सब कुछ है। जो करना है वो हमें करना है, अब जो डेवलप करना है, जो विकसित करना है वो हमें करना है प्रभु। ऐसा होने दे, ऐसा संभव हो प्रभु कि हम वचनों में जड़ पकड़े। ऐसा होने दे प्रभु कि हम वचनों की गहराइयों में चले जाएं। ऐसा होने दे प्रभु कि तेरे वचन हमारा जीवन बन जाए। ऐसा होने दे प्रभु कि हमारा जीवन तेरा वचन बन जाए। ऐसा होने दे प्रभु कि हमारा जीवन और भी ज्योति की नाई चमकने वाला बने प्रभु, क्योंकि कलीसिया के लिए प्रभु तूने वचन ही ठहराया है शुद्धिकरण के लिए, महिमान्वित तेजस्वी बनाने के लिए अगर कुछ चीज तूने बनाई है तो वो है तेरा वचन प्रभु। तेरी बातें ही हमें बच्चों से पुत्र बना सकती है, हमें महिमान्वित कर सकती है, हमें दूसरे आयाम पर, नए आयामों पर ले जा सकती है। हमारे लिए यशायाह 40 और 31वीं आयत को सही बना सकती है अगर कोई चीज, तो वो है तेरा वचन। उकाब की नाई अगर हमें कोई उठाकर उकाब के समान बना सकता है तो वो है तेरा वचन प्रभु। इससे हम अलग ना हो प्रभु, प्लीज प्लीज प्रभु, मुझे और हमारी कलीसिया को और हम अगुवों को प्लीज प्रभु तेरे वचन की ओर ध्यान करने के लिए मद-, मदद करे। तेरा वचन हमारे दिल दिमाग को ऑक्यूपाई कर ले। इस संसार की बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे मनों को ऑक्यूपाई करने के लिए तैयार है। हमारे मन, हमारे विचार, हमारी योजना, हमारे प्लानिंग, इन सबको ऑक्यूपाई करने के लिए तैयार है प्रभु। पर प्रभु तेरा वचन हमारा जीवन बन जाए, तेरा वचन हमारे मन, दिलो दिमाग को ऑक्यूपाई कर ले प्रभु, कैप्टिवेट कर ले प्रभु। ओहो प्रभु, ताकि हम बोले तो तेरा वचन हो, हम सोचे तो तेरा वचन हो, हम देखे तो तेरा वचन हो, हम चले तो तेरा वचन हो प्रभु। हमारी प्रभु ये होने दे प्रभु। हम नहीं मांगते कि अनुग्रह, तूने अनुग्रह भी दे दिया है, तूने पवित्र आत्मा भी दे दिया है, सब कुछ तेरे वचनों में रखा है प्रभु। हम आज हम तय करते हैं प्रभु, अगर आप, आपका यह फैसला है कि अपने आप को वचन की गहराई में और भी ले जाने के लिए, वचन का मनन और भी करने के लिए, और गहराई से करने के लिए अपने आप को मैं आप समर्पित करना चाहते हो, आप वचन को अपना जीवन बनाना चाहते हो, वचन को सिर्फ पढ़ना नहीं पर उसका मेडिटेशन, उसका मनन करके समय को बढ़ाना चाहते हो, वचन के मनन के समय को बढ़ाना चाहते हो, तो आप मेरे पीछे ये दुआ कर सकते हो। इतने ही लोग कीजिए, सभी लोग मत कीजिएगा प्लीज। प्रभु परमेश्वर, मैं आज प्रार्थना करता हूं कि तेरे वचनों को मेरे हृदय में अधिकाई से बसने के लिए, बसाने के लिए मैं अपने आप को समर्पित करता हूं। मेरा जीवन तेरा वचन बने और तेरा वचन मेरा जीवन बने, इसलिए मैं अपने आप को समर्पित करता हूं। तेरे वचन मेरे दिलो दिमाग को वश में कर ले, तेरे वचन मेरे हृदय को वश में कर ले। मैं इसलिए अपने आप को आपके वचनों को समर्पित करता हूं। मेरे जीवन से एक नई शुरुआत करने के लिए, वचन को मनन करने की नई आदत डालने के लिए, वचन का अभ्यासी बनने के लिए मैं अपने आप को तुझे समर्पित करता हूं। दूसरी बातों से, समय फिजूल बर्बाद करने वाली बातों से अलग होने के लिए, अलग रहकर वचन में समय बिताने के लिए मैं अपने आप को तुझे देता हूं। एक अनुशासन वचन पढ़ने का, वचन का मनन करने का और पवित्र शास्त्र का अभ्यासी बनने का एक अनुशासन आज से मुझ में स्थापित हो, यीशु के नाम में स्थापित हो। एक ऐसी शुरुआत स्थापित हो, आज से शुरुआत हो कि हम प्रभु तेरे वचनों को और भी महत्व देने वाले बने, और भी महिमान्वित आप अपनी कलीसिया को बनाइए प्रभु। आपके हाथों में इन बातों को रखते हैं परमेश्वर। धन्यवाद, आज आपने हमसे व्यवहार की, बातचीत किया, आभारी है प्रभु जी। हम हम प्रार्थना करते प्रभु उन बीमार लोगों के लिए आज, उन परिस्थितियों में फंसे हुए, लाचारी में आन पड़े ऐसे लोगों के लिए जो हमारी कलीसिया में आज जो लोग सुन रहे हैं, उसमें अगर कोई ऐसा है जो परिस्थिति में फंसा हुआ है, मारा हुआ है, लाचारी में है, कोई बीमारी में है जो शायद कह नहीं सकता है, कोई उलझन में है, या तो कोई कोई तुच्छ ऐसी बातों का शिकार हो गया है, कोई भय के बंधन में है, मैं आज हम आज उनके लिए दुआ करना चाहते हैं। प्रभु हमारी प्रार्थना है प्रभु, तेरा वचन ही छुटकारा लाता है। तेरा वचन, क्योंकि तेरा वचन जीवित है, क्योंकि तेरा वचन समर्थ है, क्योंकि तेरा वचन प्रबल है, क्योंकि तेरा वचन हर एक भावनाओं को, हर एक विचारों को समझता है, क्योंकि तेरा वचन गांठ गांठ और गुदे गुदे को आर पार छेदता है, और इसलिए मैं तेरा वचन को बोलता हूं, be heal in the name of Jesus right now. यीशु के नाम में तेरे वचन को हम बोलते हैं। तेरे मार खाने से, तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हुए। चंगाई को मैं बोलता हूं, शांति को बोलता हूं मैं, आई स्पीक लाइफ, मैं जीवन को बोलता हूं प्रभु यीशु के नाम में उनके जीवनों में। हालेलुया। एक नई शुरुआत को बोलता हूं, एक उन्नति को मैं बोलता हूं, एक आशीष को मैं बोलता हूं इनके जीवनों के ऊपर। बीमारी तो दूर रहे इनके तंबुओं से, इनके तंबुओं से तो दूर हट जा, इनके तंबुओं से तो दूर हट जा। प्यारो, अपने आप को वचन में ले जाइए, बीमारी आपके तंबू के निकट नहीं आएगी। अपने आप को वचन में और भी गहराई में ले जाएंगे, आपके घुटने दर्द नहीं करेंगे, आपका, आपका सिर दर्द नहीं करेगा, क्योंकि आपके सिर, आपके मन, आपके विचारों में, आपके मनों में यीशु का वचन होगा जो जीवन लाता है। वचन आर पार छेदेगा, वचन को आर पार छेदने दो, नहीं छेदेगा तो कोई काम का नहीं है। हमारा यह सूचन है आप लोगों से कि अपनी बीमारी, अपनी समस्या को पकड़ कर बैठे ना रहिए। कोई आकर प्रार्थना करे या तो करवाए, उसकी राह देखकर बैठे ना रहिए। अपना Bible खोलिए और एक नई आदत उत्पन्न कीजिए, एक नई आदत में अपने आप को ढाल दीजिए, क्योंकि ये आपको ही करना है। ये प्रभु जबरदस्ती आपको नहीं करवा सकता है, ये खुद आपको करने वाली अनुशासन, डिसिप्लिन की बात है, ये खुद आपको करनी पड़ेगी। आपकी गरीबी को ये हटाएगा, वचन आपको ऊंचाई पर ले जाएगा। प्रभु की बातों के खोजी बनिए, प्रभु जरूर आपके जीवन में अद्भुत आशीष लाएगा। आपके गिरे हुए धंधे, गिरावट की ओर जाने वाले धंधे अचानक तेजी में बदल जाएंगे यीशु के नाम में। तेजी यीशु के नाम में आए, उन्नति आए यीशु के नाम में, बढ़ोतरी आए यीशु के नाम में, प्रमोशन आए यीशु के नाम में। हालेलुया। यीशु के नाम में छुटकारा आए। भय की आत्मा, मैं तुझे डांटता हूं यीशु के नाम में, इस परिवार का कब्जा छोड़ दे तू। ये, ये परिवार अलग किया हुआ है, ये मेरे भाई और मेरी बहन का परिवार अलग किया हुआ है, तुझे कोई अधिकार नहीं है। ये इन्होंने यीशु को नहीं चुना है, यीशु ने इनको चुना है, इसलिए तू इन पर नजर भी नहीं डाल सकता है। यीशु के नाम में भय की आत्मा तो दूर हो जाए यीशु के नाम में। हालेलुया। प्रभु हमारी प्रार्थना है, हर दुष्ट ताकत, हर शैतानिक शक्ति, हर मैली विद्या, हर एक जंतर मंतर, हर एक जादू टोना, हर एक तांत्रिक विधि, हर एक ऐसी झूठी विद्याओं के प्रभाव को जो कोई भी लोग इसका शिकार है, यीशु के नाम में उनको हम स्वतंत्र करते हैं। हम छुटकारा बोलते हैं उनके जीवनों के लिए, छुट जाए यीशु के नाम में। हालेलुया। प्रभु आपकी शांति को हम इनके ऊपर बोलते हैं। प्रभु आपकी शांति को बोलते हैं। We speak shalom upon them. प्रभु यीशु के नाम में हम शालोम बोलते हैं। प्रभु आपकी महिमा इनके जीवनों से हो। हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद प्रभु। Thank you daddy, thank you. सारा आदर, सारी महिमा, सारा सम्मान आप ही को मिले परमेश्वर। हम प्रार्थना करते हैं एक नई शुरुआत प्रभु हर एक विश्वासी सुनने वाले के जीवन में होने पाए प्रभु, और आपकी इच्छा इनके जीवनों से पूरी हो। वे जो जितने गंभीर बने वो पहाड़ पर बसाए नगर के समान बने जिनका उजाला छिप ना सके, ऐसा, ऐसी ऊंचाई पर तो उनको ले जा प्रभु यीशु के नाम में। इन आशीषों को मैं आज ऐसे लोगों के लिए बोलता हूं प्रभु यीशु के नाम में। प्रभु की सिखाई हुई प्रार्थना साथ मिलकर बोलेंगे। वो આકાશમાંના અમારા બાપ, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તેમાં પૃથ્વી ઉપર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. દિવસની અમારી રોટી આજ અમને આપો. જેમ અમે અમારા અપરાધીઓને ક્ષમા કર્યા છે તેમ તમે અમારા અપરાધ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો. એમ કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. आमीन। अब उस महान पिता परमेश्वर का प्रेम, यीशु मसीह और उसके वचन का साथ, पवित्र आत्मा की सहभागिता और यीशु का प्रेम और फेवर अनुग्रह आज से लेकर हमेशा तक कलीसिया, कलीसिया के हर परिवार सदस्य और यीशु के पीछे चलने वाले, यीशु का अपना उद्धारकर्ता मानकर चलने वाले हर एक व्यक्तियों के जीवनों में बनी रहे। आमीन।